नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ झटपट वाली भिंडी की सब्जी, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है, घर में सभी को पसंद आएगी। तो बिल्कुल भी देर नहीं करते हैं, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले ली है भिंडी, जिसे मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। इसे टुकड़ों में भी मैंने इस तरह से काट लिया है। आप देख सकते हैं टुकड़े मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के किए हैं। अब इसे हमें तलना है, तो उसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल गरम करने रख दिया था। अब ये भिंडी के टुकड़े को डालेंगे और चलाते हुए इसे हम तल लेंगे। तो आपको इसे 70 से 80 प्रतिशत तक ही तलना है, इसे आप पूरा नहीं तलें। तो इस तरह से चलाते जाएं और जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसे 70 से 80 प्रतिशत तक ही तलें। तो देखिए इस तरह से हो जाए तब इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरह से जो बची हुई भिंडी है वो भी हम डालेंगे और इसे भी हम तल लेंगे अच्छे से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सारी भिंडी इस तरह से तलकर तैयार कर ली है। अब उसी कढ़ाई में से मैंने आधा तेल निकाल लिया है और करीब 3 चम्मच जितना तेल रखा है। ये गर्म ही है तो इसके अंदर 1 चम्मच जीरा डालेंगे और 2 कटे हुए प्याज डालेंगे, बारीक कटे हुए। अच्छे से इसे हम मिला लेंगे इस तरह से। और मिलाने के बाद इसके अंदर मैं डालूंगी 1 चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट, 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल रही हूँ और इसे लगातार चलाते हुए 2 मिनट तक हम पकाएंगे। तो यहाँ पर आपको प्याज को बिल्कुल लाल नहीं करना है, सिर्फ इस तरह से हो जाए, अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए, बढ़िया सी खुशबू आ जाए। तो यहाँ पर 2 मिनट हो चुके हैं। तो अब इसके अंदर मैं डालूंगी 3 पीसे हुए टमाटर। अच्छे से इसे हम मिला लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर इसे मैंने मिला लिया है। अब इसके अंदर मैं सारे मसाले डालूंगी। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ 1 चम्मच नमक, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर और 1 चम्मच कसूरी मेथी लिए, जिसे हम मसल कर डालेंगे। नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। तो यहाँ पर कसूरी मेथी को मैंने मसल कर डाल दिया है। अच्छे से इसे हम मिलाएंगे और 2 मिनट तक पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 मिनट हो चुके हैं। तो अब इसके अंदर मैं आधा कप पानी डालूंगी। अच्छे से एक बार इसे मिला लेंगे और मिलाने के बाद जो हमने भिंडी तलकर रखी थी ये डाल देनी है इसके अंदर। डालने के बाद फिर से हमें अच्छे से इसे मिलाना है। ये जो सब्जी है काफ़ी झटपट से बन जाती है और खाने में बहुत ही बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो यहाँ पर भिंडी को मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब इसे ढककर हम 5 मिनट तक पकाएंगे, बिल्कुल धीमी आंच पर, इस बात का ध्यान रखें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 5 मिनट हो चुके हैं। ढक्कन को हटा लेंगे। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है। आधी चम्मच गरम मसाला डालेंगे, अच्छे से इसे हम मिला लेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी तैयार है ये बढ़िया सी भिंडी की सब्जी। गैस को बंद कर लेंगे और इस तरह से इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप भी ये भिंडी की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई कीजिए, काफ़ी झटपट से बन जाती है और खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए आपको ये कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.